अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे हैं, खुश हैं और मज़े में हैं। आज मैं बना रही हूँ cocomelon theme cake with biscoff flavour. सबसे पहले हमें केक बोर्ड लेना है और केक बोर्ड पे मैं स्पाइरल शेप में biscoff स्प्रेड स्प्रेड कर रही हूँ। फिर थोड़ी सी व्हिप क्रीम भी स्प्रेड कर रही हूँ। मुझे बनाना है टॉल केक और मैंने biscoff स्प्रेड इसलिए लगाया है क्योंकि biscoff स्प्रेड को लगाने से केक का बेस अच्छी तरह से स्टिक हो जाएगा और अपनी जगह से हिलेगा नहीं। केक की फर्स्ट लेयर को हमने स्पॉन्ज को केक बोर्ड पे रख दिया है और फिर उसको सोक करने के बाद हम व्हिप क्रीम को अप्लाई कर रहे हैं। साइड से मैंने plain white vanilla cream apply की है। अब सेंटर में मैं अप्लाई कर रही हूँ biscoff whipped cream. Biscoff cream बनाने के लिए हमें व्हिप क्रीम में सिर्फ biscoff स्प्रेड को ऐड करना है और उसे स्पैचुला से अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहो तो बीटर से बीट कर सकते हो, लेकिन ध्यान रहे कि आपकी क्रीम मेल्ट ना हो जाए। ज़्यादा बीट करने से क्रीम मेल्ट हो सकती है। बेटर यही होगा कि आप स्पैचुला से ही क्रीम को मिक्स करें। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन ये क्रीम स्टेबल रहेगी, मेल्ट नहीं होगी। मैं हमेशा पाइपिंग बैग से ही क्रीम अप्लाई करती हूँ। पाइपिंग बैग से क्रीम अप्लाई करने का फ़ायदा ये होता है कि नीट एंड क्लीन वर्क होता है, केक पे एक्स्ट्रा क्रीम नहीं लगेगी और आपको स्पैचुला से बार बार एक्सेस क्रीम को हटाना नहीं पड़ेगा। और हम होम बेकर्स के पास हमेशा ये रिक्वेस्ट आती है कि केक में क्रीम कम अप्लाई कीजिएगा। पाइपिंग बैग से अगर हम क्रीम अप्लाई करते हैं तो मिनिमम क्रीम का यूज़ हो जाएगा केक में और हमें एक्सेस क्रीम वाला इशू फेस नहीं करना पड़ेगा। पैलेट नाइफ से मैं क्रीम को इवन कर रही हूँ। आप देख सकते हो मुझे कोई एक्स्ट्रा क्रीम को हटाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अब हम biscoff बिस्किट के चंक्स ऐड करेंगे। biscoff बिस्किट को हमें ऐसे छोटे छोटे पीसेस में तोड़ के केक पे रखना है। हम यहाँ चंक्स की बजाय क्रश करके भी biscoff बिस्किट को ऐड कर सकते हैं, लेकिन बेटर यही होगा कि हम चंक्स ऐड करें क्योंकि चंक्स जो है वो सॉगी नहीं होंगे और खाने में क्रंची इफेक्ट देंगे केक में। अब मैं ड्रिजल कर रही हूँ biscoff स्प्रेड। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि biscoff स्प्रेड बहुत ज़्यादा थिक है, आप इस तरह से पाइपिंग बैग से ड्रिजल नहीं कर पाओगे, तो आप थोड़ा सा biscoff स्प्रेड एक बाउल में निकाल के इसको 20 सेकेंड्स के लिए माइक्रोवेव करें और फिर आप पाइपिंग बैग में डाल के इसको ईजीली इस तरीके से ड्रिजल कर सकते हो।
केक की फर्स्ट लेयर कंप्लीट हो चुकी है। मैं यहाँ पे केक स्पॉन्ज को रखने से पहले साइड से व्हिप क्रीम अप्लाई कर रही हूँ। व्हिप क्रीम को अप्लाई करने का फ़ायदा ये होगा कि जो भी हमने चंक्स और biscoff स्प्रेड डाला हुआ है फिलिंग की तरफ, तो ये केक से बाहर नहीं निकलेगा और एंड में हमें केक को फिनिशिंग देने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब मैं स्पॉन्ज की सेकेंड लेयर रख रही हूँ। सेम तरीके से हमें पहले केक को सोक करना है, फिर क्रीम अप्लाई करनी है, फिर biscoff क्रीम अप्लाई करनी है, फिर biscoff बिस्किट के चंक्स ऐड करने हैं, फिर स्प्रेड ऐड करना है और सेम प्रोसीजर फॉलो करना है। और इसी तरीके से हम बाकी के स्पॉन्ज लेयर्स को भी स्टैक करते जाएंगे।
स्पॉन्ज बेक करने के लिए मैंने सेवन इंच का टिन यूज़ किया था और फाइव लेयर्स में मैंने स्पॉन्ज को कट किया था।
आप चाहो तो सिक्स लेयर्स या फोर लेयर्स का भी बना सकते हो। ये कम्प्लीटली आप पे डिपेंड करता है कि आपको केक की स्पॉन्ज की लेयर्स की थिकनेस कितनी चाहिए, तो उसी हिसाब से आप केक के स्लाइसेस को कट कर सकते हो। इसी तरीके से बाकी की लेयर्स की भी हमें आइसिंग करनी है। मैंने आ, सारी लेयर्स को आइसिंग करते हुए वीडियो नहीं रिकॉर्ड किया क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाता था। चार लेयर की आइसिंग हमने ऑलरेडी की है। ये टॉप लेयर है, इसमें मैं फिलिंग ऐड कर रही हूँ। लास्ट स्पॉन्ज की लेयर को मैं स्टैक कर रही हूँ। बेसिकली ये हमारा टॉप लेयर है केक का। अब हम इसमें डॉवेल्स लगाएंगे। टॉल केक और two tier three tier cakes में हमें हमेशा डॉवेल्स का यूज़ करना चाहिए। मैं यहाँ प्लास्टिक स्ट्रॉस को डॉवेल की तरह यूज़ कर रही हूँ। आप स्ट्रॉस का यूज़ कर सकते हो, आप वुडन स्क्रीवर का यूज़ कर सकते हो, वुडन या फिर प्लास्टिक डॉवेल्स का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन कभी भी पेपर स्ट्रॉस का यूज़ मत करना डॉवेल्स की तरह, क्योंकि पेपर स्ट्रॉस का आप यूज़ करोगे तो क्या होता है, पेपर स्ट्रॉस इजीली पानी को सोक करेंगे और वो केक के स्ट्रक्चर को होल्ड नहीं कर पाएंगे। अब हम फाइनल आइसिंग करेंगे, यानी कि पूरी केक को हम क्रीम से कवर करेंगे और डेकोरेट करेंगे। Light blue colour cream use कर रही हूँ मैं क्रीम को कवर करने के लिए। पूरे केक को मैंने क्रीम से कवर किया है। अब मैं स्टील स्क्रेपर से इसे फिनिशिंग दूंगी। स्टील स्क्रेपर को पानी में डिप करना है या फिर पानी से इसे वॉश करना है। स्क्रेपर के ऊपर हल्का सा पानी होना चाहिए और जैसे मैंने स्लांट पोजीशन में इसे पकड़ा है, ऐसे पकड़ के हमें टर्न टेबल को रोटेट करना है। देखो कितना आसान है केक की फिनिशिंग करना। काफ़ी सारे लोग मुझे कहते हैं कि हम प्रॉपरली केक की फिनिशिंग नहीं कर पाते हैं। उन लोगों के लिए मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी, प्रॉपर टेक्निक्स को फॉलो कर कीजिए, थोड़ा सा पेशेंस और थोड़ी सी प्रैक्टिस, तो आप इजीली केक की फिनिशिंग कर सकते हो।
एयर पॉकेट्स की वजह से जहाँ भी क्रीम नहीं लगी है, वहाँ हम इस तरीके से क्रीम फिलअप करेंगे पाइपिंग बैग से और फिर से स्क्रेपर को घुमाएँगे और इवन करेंगे क्रीम को। देखिए कितनी स्मूथ फिनिशिंग हुई है केक की। टॉप लेयर को फिनिशिंग करने के लिए मैं पैलेट नाइफ़ का यूज़ कर रही हूँ। यही होता है जब आप केक की रिकॉर्डिंग अकेले कर रहे हो, बैक कैमरा कोई नहीं होता है प्रॉपर एंगल को देखने के लिए कि रिकॉर्डिंग ठीक से हो रही है या नहीं। तो मैं ऊपर के लेयर को आपको फिनिशिंग करते हुए नहीं दिखा पाई, मेरे हाथ का ही वीडियो रिकॉर्ड हो गया। पैलेट नाइफ से क्रीम को इवन करने के बाद में जो एजेस बनते हैं उस एजेस की क्रीम हमें हटानी होती है। तो मैंने यहाँ पे प्लास्टिक स्क्रेपर लिया है और इस तरीके से मैं एक्सेस क्रीम को हटा रही हूँ। केक की फिनिशिंग करने के बाद मैंने केक को फ्रीज़ में रख दिया था ताकि केक अच्छे से सेट हो जाए। मैं यहाँ बना रही हूँ fondant rainbow. डिफरेंट कलर के fondant को रोल करके मैंने इस तरीके से इकट्ठा एक स्ट्रिप फॉर्म में रख लिया है। अब हम इसे रेनबो का शेप देंगे। है ना आसान fondant रेनबो बनाना। इन टेढ़े मेढ़े fondant स्ट्रिप्स को मैं पिज़्ज़ा कटर से कट कर रही हूँ और रेनबो को हम प्रॉपर शेप देंगे। अब वाइट fondant से मैंने ऑलरेडी fondant क्लाउड्स बना लिए हैं। रेनबो के एजेस पे हमें थोड़ा सा पानी अप्लाई करके fondant क्लाउड्स को स्टिक करना है। क्यूट रेनबो fondant टॉपर बन गया है। cocomelon theme के मैं कुछ फ़ोटो प्रिंटआउट्स लेकर आई थी, बस उन्हें मैंने कट कर लिया है।
थीम के अकॉर्डिंग अगर आपको इस तरीके के टॉपर्स आपके नियर बाय केक शॉप में अवेलेबल नहीं है तो आप गूगल से पिक्स निकाल के आप उनका प्रिंट ले सकते हो। अगर आपको एडिबल टॉपर्स चाहिए तो आप शुगर शीट या फिर वेफल शीट पे इन पिक्चर्स का प्रिंट आउट ले सकते हो। जब तक कि केक चिल हो रहा है फ्रिज में, मैं यहाँ डेकोरेट कर रही हूँ एक्रेलिक बॉक्स। ये भी केक डेकोरेशन का एक पार्ट है। सबसे पहले मैंने प्रिंटआउट्स को डिज़ायर्ड शेप में कट कर लिया और उन उन टॉपर्स को मैंने सेपरेटली रखा है जो मैं केक के लिए यूज़ करी थी, और बचे हुए प्रिंटआउट से मैं एक्रेलिक बॉक्स को डेकोरेट कर रही हूँ।
एक्रेलिक बॉक्स को हमने डेकोरेट कर लिया है। अब बारी है केक के फाइनल प्रेजेंटेशन की। मैंने मेरे नेफ्यू के फर्स्ट बर्थडे के लिए एक केक डिज़ाइन किया है। तो सबसे पहले मैं फ़र्स्ट वाला टॉपर लगा रही हूँ जिसे मैंने खुद कस्टमाइज़ किया हुआ है। वन एक्रेलिक वन का टॉपर, हैप्पी बर्थडे टॉपर और फ़ोटो टॉपर, इन तीनों इन तीनों टॉपर्स को मिक्स करके मैंने एक सिंगल टॉपर बनाया हुआ है। अब मैं स्टिक कर रही हूँ cocomelon के फ़ोटो टॉपर्स। उसके बाद हम ये रेनबो टॉपर को स्टिक कर रहे हैं।
Fondant rainbow topper थोड़ा सा हैवी हो गया था, इसीलिए मैंने उसको सपोर्ट के लिए एक दो टूथपिक्स उसमें इंसर्ट किए थे ताकि rainbow topper प्रॉपरली केक पे स्टिक हो जाए और अपनी जगह से हिले नहीं। सबसे आखिर में मैं स्टिक कर रही हूँ एक cocomelon theme बैंड, जो हर केक, हर cocomelon theme cake में ज़रूरी है। इसके बिना, इस बैंड के बिना cocomelon theme cake अधूरा है। अब बारी है बर्थडे बॉय के नेम के fondant टॉपर्स लगाने की। रेनबो बनाने के लिए जो fondant हमने यूज़ किया था उसी fondant से मैंने बर्थडे बॉय के नाम के लेटर्स कट किए। फिर उन लेटर्स को मैंने थोड़ा सा गोल्डन डस्ट में, एक बॉक्स में गोल्डन डस्ट डाला और फिर ये सारे लेटर्स को उसमें ऐड करके उस बॉक्स को शेक किया तो इस तरीके से ग्लिटरी गोल्डन टॉपर्स रेडी हो गए हैं। Simple and sweet Cocomelon theme cake बन गया है। कैसा लगा आपको ये केक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपकमिंग नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching friends.